कहने का मतलब है ये जो आप टॉपिक जो देख रहे हो संविधान के एक भाग के रूप में प्रस्तावना, यहाँ से मेंस के प्रश्न बनते हैं। प्रश्न में कैसे बनेंगे तो बोलेगा बताओ प्रस्तावना संविधान का भाग है कि नहीं, इसका आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए, मतलब क्रिटिकली एनालाइज कीजिए, is that preamble a part of constitution और नॉट। ठीक है, तो जब इस क्वेश्चन का आप लिखोगे तो आप ये जस्टिफाई नहीं करोगे है कि नहीं, आप नहीं लिख देना हाँ मेरे हिसाब से तो प्रस्तावना संविधान का भाग होना चाहिए, ऐसा नहीं है। ठीक है, आप काउंटर में क्या करोगे, कुछ केसेस के नाम दोगे और, और आप जो जस्टिस जो आया सुप्रीम कोर्ट का जो फैसला वगैरह जो है, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट का जो निर्णय है, उन सबको आपका मतलब कोट करते हुए अपने तथ्य को लिखोगे। ठीक है, आप एकदम न्यूट्रल आना, जब भी आपसे इस तरह का हाँ या ना में प्रश्न पूछा जाए तो आप वहां पे काउंटर दे सकते हो। ठीक है, ध्यान में रखना, ऑलवेज ट्राई टू, मतलब हमेशा कोशिश करना से हमें काउंटर वहां पे पेश करें। जैसे अगर प्रियम्बल को लेकर अगर हम बात करें तो प्रियम्बल कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है कि नहीं, तो ये हमेशा से मतलब एक तरह का विवाद रहा है। जैसे आप देखोगे एक फैसला है, बेरुबारी संघ का बात करेंगे, बेरुबारी यूनियन कहते हैं, ये 1960 का ये एक ये केसेस है जिसमें मतलब सुप्रीम कोर्ट कहते हैं, मतलब उच्चतम न्यायालय ने कहा कि प्रस्तावना संविधान में निहित सामान्य प्रयोजनों को दर्शाता है। ठीक है, मतलब जो सामान्य प्रयोजन जो है वो आपको प्रस्तावना जो है संविधान में, सॉरी संविधान के प्रस्तावना में वो आपको देखने को मिलता है। ठीक है, किसमें कहा गया, तो बेरुबारी संघ के मामले में आपको कहा गया। इसलिए संविधान निर्माताओं के मस्तिष्क के लिए कुंजी है। ठीक है, इसलिए कहा गया है संविधान जो है निर्माता, निर्माता कौन है, जिन्होंने संविधान को बनाया, ठीक है, उनके लिए क्या है, तो ध्यान में रखना है, एक कुंजी है उनके लिए। ठीक है, इसके अतिरिक्त अनुच्छेद में प्रयोग की गई व्यवस्थाओं को अनेक अर्थ निकलते हैं। प्रस्तावना जैसे देख लीजिए, बहुत सारे हमारा संविधान की बात करेंगे तो बहुत सारे जगह पे हमारा संविधान क्या मौन है। ठीक है, किसी भी चीज की चीजें वो मतलब एकदम निष्कर्ष नहीं निकल पाता, वैसे कंडीशन में प्रस्तावना क्या होता है, मददगार होता है। इस व्यवस्था के उद्देश्य को प्रस्तावना में शामिल किया गया, मतलब बहुत सारे शब्दों का सार जो है सो आपको प्रस्तावना से निकलता है। प्रस्तावना की विशेषता को स्वीकारने के लिए इस उद्देश्य के बारे में व्याख्या करते उच्चतम न्यायालय ने कहा कि प्रस्तावना संविधान का भाग नहीं है। ठीक है, तो अगर पूछा जाएगा बेरुबारी संघ का जो मामला जो था 1960 वाले में, उसमें प्रस्तावना को संविधान का भाग माना गया या नहीं माना, क्या बताएंगे?
नहीं
नहीं माना गया। ठीक है, तो यहाँ पे इस मामले में बेरुबारी संघ वाले मामले में सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई साहब प्रस्तावना जो है संविधान का भाग नहीं है। ठीक है, आप देखेंगे किसी भी चीज को जब भी कॉन्स्टिट्यूशन की बात आएगी तो उसका सबसे हायर अथॉरिटी जो इसको एक्सप्लेन करने वाला जो अथॉरिटी जो होता है सुप्रीम कोर्ट ही है। ठीक है, संविधान को एक्सप्लेन कौन करेगा, तो सुप्रीम कोर्ट ही करेंगे। ठीक है, इसलिए उनको अंतिम व्याख्याकार माना जाता है सुप्रीम कोर्ट को। तो 1960 में जो बेरुबारी संघ वाले मामला में कहा गया इस संविधान जो है प्रस्तावना का हिस्सा नहीं है, सॉरी प्रस्तावना जो है संविधान का हिस्सा नहीं है। अब आते केशवानंद भारती मामला, केस कुछ साल बाद तेरह वर्षों के बाद 1973 में एक केस निकला, केशवानंद भारती जी का केस था, में उच्चतम न्यायालय ने पूर्व व्याख्या का अस्वीकार कर दिया। ठीक है, केशवानंद भारती वाले केस में उच्चतम न्यायालय ने जो पहले की जो व्याख्या जो थी बेरुबारी संघ वाला, उसको अस्वीकार करते हुए व्यवस्था दी कि प्रस्तावना संविधान का क्या है, एक भाग है। क्या बोला? से ध्यान में रखना है, प्रस्तावना जो है संविधान का एक भाग है। ये महसूस किया कि प्रस्तावना संविधान के अति महत्वपूर्ण हिस्सा है, ऐसा ये भी ये केवल भाग नहीं बताया, बोला से मस्ट इंपोर्टेंट पार्ट है। ठीक है, और संविधान की प्रस्तावना में उल्लेखित महान विचारों को ध्यान में रखकर संविधान का अध्ययन किया जाना चाहिए। मतलब इन्होंने बोला से देखो जब भी आप संविधान का जब तुम अध्ययन करोगे तो प्रस्तावना में जो महत्वपूर्ण हिस्सा जो है उसको मिलाकर पढ़ना है। ठीक है, और फिर एलआईसी ऑफ, ठीक है, एलआईसी ऑफ इंडिया मामले जो था 1995 का जो मामला था, इसमें भी बोला कि संविधान का आंतरिक हिस्सा प्रस्तावना है। ठीक है, तो बेरुबारी संघ वाले में मामले में कहा गया भाई साहब प्रस्तावना जो है संविधान का अंग नहीं है। 1973 में केशवानंद भारती मामले में क्या कहा गया, बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है, ये प्रश्न पूछता है। ठीक है, तो 1973 वाला में क्या कहा गया, सिर्फ बहुत महत्वपूर्ण हिस्सा है। ठीक है, मोस्ट इंपोर्टेंट पार्ट। ठीक है, और फिर जाके 1995 में एलआईसी मामले में क्या कहा, सी भाई इंटरनल पार्ट है। क्या है ये? इंटरनल पार्ट है, मतलब इसका ना मतलब पूरी तरीके से क्या है, आंतरिक हिस्सा है। ठीक है, तो तीनों ध्यान में आपको रखना है।
सर ये अपने ही बात को फिर पलटा क्यों?
हाँ,
ये सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट अपने ही बात को फिर पलट दिया ना, फिर भी बोला कि नहीं।
सुप्रीम कोर्ट के जुडिशियल रिव्यू करने का अधिकार है ना, कर सकती हो, किसी अपने ही फैसले को सुप्रीम कोर्ट पलट सकती है, नो इशू।
क्या था सर ये बेरुबारी मुद्दा?
ठीक है, बेरुबारी एक हिस्सा है, ठीक है, वो थोड़ा भूमि विवाद वाला हिस्सा है, बांग्लादेश के साथ था ये। ठीक है, वो जब पढ़ाएंगे, जब केसेस पढ़ाएंगे तो उसमें बता देंगे, उसी में निकल कर आया था। ठीक है, तो ये तीन मामले हैं।
केशवानंद भारती कहाँ के थे सर?
केशवानंद भारती केरल का एक संत था, ठीक है, तो उसके मठ का जो जमीन जो था ना, वो सरकार के द्वारा ना भूमि अधिग्रहण कर लिया गया था, तो उसको लेकर उसने क्या किया, केस कर दिया सुप्रीम कोर्ट में। ठीक है, तो ये फैसला जो आई थी तेरह जजों के पीठ बजे बैठी थी, जो कि अभी तक की सबसे बड़ी पीठ बैठी है। ठीक है, मतलब कभी भी इस फैसला को पलटने के लिए तेरह जजों से ज्यादा का पीठ होना चाहिए, that mean चौदह हो जाए, पंद्रह हो जाए, तभी इस फैसला को पलटा जा सकता है। तो अब अभी अभी तक सबसे बड़ी संवैधानिक पीठ है केशवानंद भारती वाला। ठीक है, तो ये फैसला जो था, भले केशवानंद भारती को कोई जाने या ना जाने, केरल के एक मठाधीश थे, लेकिन इनके फैसले को याद किया जाता है, क्योंकि फंडामेंटल राइट हो गया, प्रियम्बल हो गया, तो इन सबको लेकर बहुत इंपॉर्टेंट है। हम लोग बात करेंगे कब, जब हम केशवानंद भारती पढ़ेंगे तो, ठीक है। तो तीन मामले हैं, एक बेरुबारी संघ है, एक केशवानंद भारती है, एक एल आई सी ऑफ इंडिया, ध्यान में एल आई सी ऑफ इंडिया 1995 का है, केशवानंद भारती 1973 का है, बेरुबारी की बात करेंगे तो कब का है, तो 1960 का है, ठीक है, क्लियर। अभी बस इतना ही ध्यान रखिए, केसेस के डिटेल्स में एक पूरा टॉपिक ही आएगा जिसमें हम लोग को केस के बारे में पढ़ना है, तो फिर मैं वहां पे एक्सप्लेन करूंगा। संविधान के अन्य भागों की तरह प्रस्ताव, संविधान सभा ने प्रस्तावना को भी बनाया, परंतु तब जबकि अन्य भाग पहले से बनाए जा चुके थे, प्रस्तावना को अंत में शामिल किए जाने के कारण यह था कि इसे सभा के द्वारा स्वीकार किया गया। जब प्रस्तावना पर मत व्यक्त किया जाने लगा तो संविधान सभा के अध्यक्ष ने कहा, प्रश्न यह है कि क्या प्रस्तावना संविधान का भाग है? इस प्रस्ताव को तब स्वीकार कर लिया गया, लेकिन उच्चतम न्यायालय द्वारा वर्तमान मत दिए जाने के बाद कि प्रस्तावना संविधान का भाग है, ये संविधान के जनकों के मध्य की साम्यता रखता है, ठीक है। मतलब हमारे, ठीक है, जो संविधान निर्माण करने वाले थे उन्होंने भी प्रस्तावना को संविधान का भाग माना था। और सुप्रीम कोर्ट का जो अभी नियर का जो जस्टिस जजमेंट जो है उसके आधार पर भी प्रस्तावना जो है हमारा संविधान का क्या है, हिस्सा है, ठीक है, ध्यान में रखना। तो यहाँ पे बात है तो एक चीज और, और भी आगे निकल कर आएगी, ठीक है। संविधान का हिस्सा तो है, तो क्या, तो संविधान में जिस प्रकार से हम संशोधन करते हैं तो प्रस्तावना में भी संशोधन कर सकते हैं, कर सकते हैं ना भाई, क्योंकि संविधान में तो हम संशोधन करते हैं, तो प्रस्तावना अगर प्रिम्बल अगर पार्ट ऑफ कॉन्स्टिट्यूशन है तो उसमें भी अमेंडमेंट हो सकता है, ठीक है। लेकिन इसमें भी दो तीन तरीके उस पर हम लोग पढ़ेंगे, इसमें दिया होगा। अब यहाँ पे दो तथ्य आपको निकलते हैं, ध्यान में रखना है, ठीक है। दो तथ्य आपको निकलते हैं, ठीक है, दो तथ्य इसमें उल्लेखित है। प्रस्तावना न तो विधायिका की शक्ति का स्रोत है, नहीं उसकी शक्तियों पर प्रतिबंध लगाने वाला है, ठीक है। तो प्रस्तावना जो है ध्यान में रखिएगा क्या है, तो विधायिका की शक्ति का स्रोत भी नहीं है, समझ गए ना, और उनके शक्तियों पे प्रतिबंध भी नहीं लगाता। जैसे संविधान में आप देखो कि विधायिका के पास शक्ति है, विधायिका जब भी कह रहा हूं तो लॉ मेकर्स कहने का मेरा मतलब उनके पास शक्ति है ना, वो कानून बना सकते हैं, ठीक है, संशोधन भी कर सकते हैं, और संविधान उनके ऊपर प्रतिबंध भी लगाता है। आर्टिकल तेरह कहता है आप किसी मूल अधिकार के खिलाफ कुछ कानून आप नहीं बना सकते हो, ठीक है, जो मूल अधिकार की शक्ति को कम करे। लेकिन प्रस्तावना न तो उनके शक्ति का स्रोत है, न तो प्रस्तावना उनको शक्ति देती है, और न ही मतलब क्या होता है उन पर प्रतिबंध भी लगाती है। अब बात में प्रस्तावना कैसा है, ठीक है, कभी अगर पूछेगा तो गैर न्यायिक है। अब बोलोगे सर गैर न्यायिक क्या होता है, मतलब प्रस्तावना को लेकर न्यायालय में अब चुनौती नहीं दी जा सकती है, मतलब प्रस्तावना के किसी बातों को लोगों पर लागू कराने के लिए, ठीक है, या फिर उसके चीजों को लागू कराने के लिए सरकार के खिलाफ आप न्यायालय में चुनौती नहीं दे सकते हो। जैसे डीपीएसपी जो है ना, राज्य के नीति निर्देशक तत्व, उसी तरह, ठीक है, प्रस्तावना भी क्या प्रकृति में कैसा है, गैर न्यायिक है, मतलब इसको लागू कराने के लिए आप सुप्रीम कोर्ट में चुनौती या फिर किसी भी कोर्ट में चुनौती आप नहीं दे सकते हो, ठीक है। ये दो तीन चीजें हैं। अब यहाँ पे सारे,
ये न्यायालय द्वारा अप्रवर्तनीय।
हाँ बिल्कुल, हाँ मतलब न्यायालय इसको अपने आदेश के द्वारा लागू नहीं कर सकती है, ठीक है। अब देखेंगे प्रस्तावना में संशोधन की संभावना है क्या। जैसे कि ये मामला उठा से संविधान का भाग है प्रस्तावना, तो जाहिर सी बात है संविधान में संशोधन करने की शक्ति है। आर्टिकल तीन सौ अड़सठ क्या बोलता है देवी सज्जनों, क्या बोलता है, संविधान में संशोधन हो सकती है तीन सौ अड़सठ के तहत। तो जब ये हिस्सा है तो इसमें भी संशोधन होना लाजमी है। क्या प्रस्तावना में संविधान की धारा तथा अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के तहत संशोधन किया जा सकता है? प्रश्न पहली बार ऐतिहासिक केस केशवानंद भारती मामले में 1973 में उठा। यह विचार सामने आया कि इसमें संशोधन नहीं किया जा सकता क्योंकि संविधान का भाग नहीं है। याचिकाकर्ता ने कहा कि अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ के जरिए संविधान के मूल तत्व एवं मूल विशेषताओं जो प्रस्तावना में उल्लेखित है को ध्वस्त करने वाला संशोधन नहीं किया जा सकता। समझिएगा, प्रस्तावना में जो मूल तत्व है ना या फिर मूल विशेषता है उसमें आप संशोधन नहीं कर सकते हो। जैसे मतलब उसको निकाल नहीं सकते हो। ऐसा नहीं कि प्रस्तावना का, ठीक है, कुछ शब्द को निकाल दिए, जैसे बोल देंगे, जैसे प्रस्तावना में लिखा ना हम भारत के लोग, आप उसको हटा नहीं सकते हो हम भारत के लोग को। लेकिन हाँ, कुछ अगर ऐसा कोई शब्द है जिसको आप डालना चाहो तो उसमें डाल जरूर सकते हो। जैसे हम एग्जाम्पल, हम हमेशा एग्जाम्पल घर का लेते हैं। आपको जब बोला जाएगा जैसे घर को सजाओ, तो घर के सजाने के लिए क्या करोगे? प्रस्तावना को अगर घर अगर मानते हैं तो प्रस्तावना में बहुत सारे चीज ऐसे शब्द होंगे जो कि पिलर है, तो पिलर को आप हटा नहीं सकते हो। पिलर का हटाओगे तो घर गिर जाएगी, प्रस्तावना ही समाप्त हो जाएगा। लेकिन हाँ, उस घर में प्लास्टर करवा दीजिए, पेंट करवा दीजिए, थोड़ा टाइल्स वगैरह लगवा दीजिए, तो उसकी खूबसूरती बढ़ जाएगी। मतलब उसको मजबूत करने के लिए प्रस्तावना में कुछ नए शब्दों को हम लोग डाल जरूर सकते हैं, लेकिन उसके शब्दों को बाहर नहीं कर सकते हैं, ठीक है। हाँ, इसी को देखते हुए 42 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 1976 में क्या किया गया, प्रस्तावना में तीन शब्द को हमने जोड़ दिया। कौन कौन से शब्द को हमने प्रस्तावना में जोड़ दिया देवी और सज्जनों, क्या बताएंगे?
समाजवाद, पंथ निरपेक्ष और
समाजवादी,
ठीक है, किसने जोड़ा?
बंधुता।
पंथ निरपेक्ष और अखंडता।
सोशल सेक्युलर इंटीग्रिटी।
बिल्कुल, समाजवादी, ठीक है, और क्या जोड़ा इसमें?
पंथ निरपेक्ष।
पंथ निरपेक्ष
पंथ निरपेक्ष,
पंथ निरपेक्ष
अखंडता।
ठीक है,
अखंडता।
अखंडता।
ठीक है, अखंडता शब्द को हमने क्या किया इसमें जोड़ दिया, ठीक है।
अखंडता जोड़ दिया।
किसी भी शब्द को निकाला क्या? तो किसी भी शब्द को हमने नहीं निकाला, तो हमने इसमें संशोधन भी कर दिया, लेकिन संशोधन किस वे में संशोधन किया?
Basic structure.
positive way में या फिर Negative way में?
Positive
ठीक है मैं किया हूँ।
पॉजिटिव वे में किए, ठीक है, ध्यान में रखना है, ठीक है। हालांकि उच्चतम न्यायालय ने व्यवस्था दी कि प्रस्तावना संविधान का एक भाग है। न्यायालय ने अपना ये मत बेरुबारी सिंह 1960 के तहत दिया और कहा कि पूर्व में इस केस के संदर्भित निर्णय गलता नहीं था, गलती था, ठीक है, और, और कहा कि प्रस्तावना को संशोधित किया जा सकता है, ठीक है। बड़ी बड़ी शहरों में छोटी छोटी घटना होती रहती है, ठीक है, तो ये बड़ा किताब है तो छोटा मोटा गलती चलेगा इसका। बशर्ते मूल विशेषताओं में संशोधन नहीं किया जा सकता, ठीक है। बोला से देखो संशोधन करना है करो, लेकिन मूल विशेषता में संशोधन नहीं करो। जैसे घर देखिएगा आदमी ने कई बार घर बनाता है, नहीं, कभी उसको प्लास्टर करवा दिया, कभी पेंट करवा दिया, कभी उसमें टाइल्स लगवा दिया, कभी छत के ऊपर और छत बना लिया, लेकिन कोई मूर्ख आदमी कोई देखते हुए पूरा नीचे से पिलर उलर तोड़ता देता है, कोई करता है क्या? नहीं करता है, ठीक है। तो इसमें संशोधन हो सकता है और एक बार संशोधन हुआ ही, ठीक है। दूसरे शब्दों में न्यायालय ने व्यवस्था दी कि प्रस्तावना में निहित मूल विशेषताओं का अनुच्छेद 368 के तहत संशोधित नहीं किया जाता। मूल विशेषता को हम लोग संशोधन नहीं कर सकते हैं। और अब तक प्रस्तावना में कितने बार संशोधन हुआ था? केवल एक बार संशोधन हुआ। कौन सा अमेंडमेंट? तो 42 कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट। कब हुआ? तो उस, उस समय देश में क्या चल रही थी पता आपको?
इमरजेंसी चल रही, इमरजेंसी था।
हम्म 1975 से लेकर 1977 तक देश में इमरजेंसी थी, वहां पे संशोधन किया गया।
इंदिरा गांधी, इंदिरा गांधी से।
इसके जरिए तीन शब्द जोड़े गए, समाजवादी जोड़े गए, धर्मनिरपेक्ष जोड़े गए और अखंडता जोड़े गए, ठीक है। इस संशोधन को मतलब बैड भी ठहराया गया, ठीक है, ये सही भी था। धर्मनिरपेक्ष नहीं, एक्चुअली में पंथ निरपेक्ष है, लेकिन अंग्रेजी ट्रांसलेट करने पे ना सेकुलर का वही निकलता, धर्मनिरपेक्ष ही आ जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से आपका संविधान का प्रस्तावना जो था कंप्लीट हुआ, ठीक है। अब आप लोग से मैं पूछूंगा कुछ प्रश्न और आप लोग देंगे जवाब। तो सबसे पहले आप हम ये बताओ, उद्देश्य प्रस्ताव को कब स्वीकार किया गया?
बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैतालीस।
फिर
बाईस जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस।
22 जनवरी 1947 को उद्देश्य प्रस्ताव को स्वीकार किया गया। प्रस्तुत कब किया गया?
तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस।
तेरह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस।
15 अगस्त 1947 से 15 अगस्त 1947 को हम लोग डोमिनियन थे या फिर संप्रभु थे?
डोमिनियन थे।
संप्रभु।
हाँ, डोमिनियन थे, ठीक है। संप्रभु हम लोग कब हो जाएंगे?
छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ
छब्बीस जनवरी।
छब्बीस जनवरी सौ
पचास के बाद।
बाद।
बिल्कुल, 26 जनवरी 1950 में हम लोग संप्रभु।
पचास को।
पाकिस्तान जानते हैं कब तक, कब तक डोमिनियन रहा?
पचास।
1956 तक डोमिनियन रहा, ठीक है। हम लोग 26 जनवरी 1950 को हम लोग संप्रभु हो गए, ठीक है। तो कभी कोई कहे से हम लोग आजाद हुए थे 15 अगस्त 1947 को, ठीक है, लेकिन आजादी और संप्रभुता में ना थोड़ा सा अंतर होता है, ठीक है। हम लोग संप्रभु कब हुए? तो 26 जनवरी 1950 को हम लोग क्या हुए थे? संप्रभु हुए थे, ठीक है, बिल्कुल।
संयुक्त राष्ट्र संघ कब बना? भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य कब बना?
सौ पैंतालीस।
मई उन्नीस सौ उनतीस मई उन्नीस सौ उनचास में ना?
पैंतालीस में। संयुक्त राष्ट्र की बात कर रहा हूँ, ठीक है, उसका नहीं कर रहा हूँ, आप लोग कॉमनवेल्थ बता रहे हो, ठीक है।
कॉमनवेल्थ।
संयुक्त राष्ट्र के भारत 1945 में कॉमनवेल्थ का हम लोग कब बने थे?
सर 1946 में ना बना था, 1945 में तो उसका स्थापना ही हुआ था।
मई उन्नीस सौ उनचास में।
हाँ, तो उसी साल बन गया था भारत स्थापना के साथ ही
उसके एक साल बाद बना।
संस्थापक सदस्य था। संस्थापक सदस्य था सर भारत।
होगा। संस्थापक सदस्य में मतलब भारत भारत तो उस समय तो खुद ब्रिटिश, ब्रिटेन का गुलाम ही था ना।
भारत संयुक्त उन्नीस सौ पैंतालीस में ही बन गया था सर।
देख लीजिएगा।
भारत संयुक्त राष्ट्र संघ का सदस्य उन्नीस सौ पैंतालीस में ही बन चुका था।
हम्म, हाँ ठीक है। हमने हमेशा यह कहा कि समाजवाद हमारा अपना ब्रांड है, हम अपनी जरूरत के अनुसार जिन क्षेत्रों की आवश्यकता होगी उसका राष्ट्रीयकरण करेंगे, सिर्फ राष्ट्रवाद ही समाजवाद का हमारा प्रकार नहीं है। कथन किसका है?
इंदिरा गांधी का।
यह प्रश्न आपको ना बीपीएससी ऑप्शनल में एक बार पूछा था, ठीक है। नकारा बनाम भारत संघ कब का केस है?
1983 में।
भारत किस तरह का राज है? नास्तिक राज है, आस्तिक राज है, धर्मनिरपेक्ष राज है, कैसा राज है?
धर्मनिरपेक्ष।
हाँ, लेकिन बिल्कुल भारत धर्मनिरपेक्ष राज्य है, किसी भी धर्म विशेष को मान्यता नहीं देता है, ठीक है, लेकिन ऐसा नहीं है कि किसी धर्म को मानता नहीं है, ठीक है, वह किसी एक धर्म को प्राथमिकता नहीं देता, इसलिए भारत एक नास्तिक राज्य के तौर पे भारत को नहीं गिन सकते, ठीक है, ध्यान में रखना।
धर्मनिरपेक्ष राज्य।
एक नास्तिक राज्य होता है जो माइक बंद कीजिए, धर्म विरोधी राज्य जो सभी धर्मों का विरोध करता है, जैसे चीन, ठीक है। एक सैद्धांतिक राज्य होता है, ऐसा राज्य जिनका अपना विशेष धर्म होता है, बांग्लादेश, बर्मा, श्रीलंका, पाकिस्तान, ठीक है, इस सब का अपना अपना धर्म है। इसका इस्लाम है, बर्मा का बौद्ध है, श्रीलंका का बौद्ध है, पाकिस्तान का इस्लाम है। एक ऐसा राज्य होता है जिसको बोलते हैं धर्मनिरपेक्ष राज्य। ऐसा राज्य धर्म के मामले में तटस्थ रहता है, मतलब उसका कोई अपना विशेष धर्म नहीं होता है, लेकिन बाकी सभी धर्म को मानता जरूर है, ठीक है। जैसा कि एग्जाम्पल की बात करेंगे तो अमेरिका और भारत। तो तीन प्रकार के धर्म के आधार पर राज्यों के कितने कैटेगरी बांटेंगे? नास्तिक में, सैद्धांतिक में, एक जो होगा धर्मनिरपेक्ष राज्य होगा, ठीक है, ध्यान में इसको रखना, समझ गए। डेमोक्रेसी शब्द की बात करेंगे, ग्रीक शब्दों से मिलकर बना है, जिसका मतलब डेमोस और क्रेसिया होता है, ठीक है, जिसमें होता है लोगों का शासन, ठीक है। जनमत का मतलब हो कहता है जरिए सीधे जनता के द्वारा मतदान, सीधे मतदान द्वारा विधायी व्यवस्था जो होती है उसको जनमत बोलते हैं।
केशवानंद भारती 1973। आर्टिकल्स 143 क्या कहता है?
सुप्रीम कोर्ट से सलाह लेने।
राष्ट्रपति सलाह सलाह लेगा।
हम्म। संविधान के अनुच्छेद एक सौ सैतालीस राष्ट्रपति के द्वारा संदर्भ लिया गया हो, ठीक है, बिल्कुल। हाँ, बेरुबारी संघ का मामला जो एनक्लेव परिवर्तन से था, भूमि भूमि उससे था, ठीक है। कब का मामला है ये? 1960 का। किस मामले में बोला गया था भाई? प्रस्तावना जो है संविधान का भाग नहीं है,
बेरी बारी संग ही तो
बेरूबाड़ी में ही बोला गया था।
बेरुबारी में बोला गया था, ठीक है, बिल्कुल, हाँ बेरुबारी में ही बोला था, ठीक है।
बोला था ना।
तो ये चैप्टर समाप्त हो गया। अब क्या कराना था हमको? हमको कराना था एमसीक्यू। तो एमसीक्यू कितने लोग पर कराए हैं? ईमानदारी से बताएगा, झूठ नहीं बोलेगा, ठीक है।
नहीं जस्ट कर ही कर ही रहे थे सर।
सर हम घटना चक्र
चैप्टर नंबर अब अब आया ना इंपॉर्टेंट पे आया, ठीक है। अब जो हम लोग आए संघ एवं इसका क्षेत्र, यूनियन एंड टेरिटरी, इसमें बेरुबारी वगैरह का केसेस वगैरह होंगे इसमें, ठीक है। तो इसमें हम लोग पढ़ेंगे कल के क्लास में। हाँ, क्या बता रहे थे?
सर हम घटना चक्र के क्वेश्चन सॉल्व किए।
एमसीक्यू कितने लोग
अभी कर ही रहे थे क्लास से पहले सर।
हो, हो जा रहा है ना? फर्स्ट तो नहीं रहा। जो चैप्टर मैं पढ़ा रहा हूँ ये बताओ, उससे कोई भी क्वेश्चन फंस रहा है?
नहीं नहीं, हो जा रहा है सर।
95% क्वेश्चन डील हो जा रहा है ना मेरे पढ़ाने के बाद?
हम्म हो जाता है सर।
हम्म, पढ़ाने के बाद एक भी क्वेश्चन छूटना नहीं चाहिए, ठीक है। तीन नंबर चैप्टर तक मैंने कंप्लीट चैप्टर करवा के और उसका एमसीक्यू भी करवा दिया। चार नंबर चैप्टर का समाप्त होगा और कल मैं इसका एमसीक्यू करवाऊंगा। और सब लोग को मैंने बोला था घर से एक बार करके आने के लिए, ठीक है। और जिनके पास घटना चक्र है, घटना चक्र से अपना लगा लो, और जिनके पास नहीं है तो यहाँ पे 110 पेज नंबर में है, ठीक है, समझ रहे हैं ना। और इसमें घटना चक्र से अच्छा दिए हुआ है, इसका मतलब ये नहीं इसे दुकान में जाके खरीदने चले जाना है, ठीक है। ठीक है, तो यहाँ पे सारी चीजें बहुत अच्छे तरीके से दिया हुआ है, ठीक है। चलिए, तो ये सब लोग कल करके आएंगे। इसमें ज्यादा क्वेश्चन होगा नहीं, मुझे लगता है पचास के आसपास क्वेश्चन होंगे, लेकिन सारे ही सारे प्रस्तावना से ही है। तो कल के एक क्लास में ये सारे प्रश्न आपके करवा दिए जाएंगे, ठीक है। पचास भी नहीं है, फोर्टी सिक्स क्वेश्चन है। तो कल इसी सारे क्वेश्चन को हम लोग सॉल्व करेंगे, ठीक है। उसके बाद एक कितना मिला हुआ है ना, जैसे लगता है पूरा मतलब क्या होता है ना, एम लक्ष्मीकांत को ही कवर किया है, बस एक चैप्टर का अंतर चल रहा है ना इसमें, एक ही चैप्टर का अंतर है ना।
यूट्यूब पर।
इसमें बस वो Laxmikant में चैप्टर नंबर फाइव है।
Yes sir.